यही यही बात तो आचार्य जी आपसे पूछ रही थी मैं कि दोस्तियों में देश को ताक पर लगा दिया आपने, दोस्ती निभाने के लिए भारत के टुकड़े टुकड़े कर दिया आपने और Pakistan को हस्तक्षेप करने का मौका दे दिया ता उम्र।
जो पीओके कहलाता।
ये ये ब्लंडर नहीं तो क्या है? इस पर जवाब दीजिए ना, इधर उधर की बातें ना करे दोस्त। मुद्दा पे मुद्दा मुद्दा है Kashmir पर जो सवाल उठते हैं उसे बता।
हाँ, देखिए नाविका जी, एक तो BJP हो या आरएसएस हो, उनके तमाम विचारक, चिंतक और नेता और लेखक ये सिद्ध करने में तभी से लगे हुए हैं देश की आज़ादी से लेके आज तक कि देश की जो आज़ादी हुई उन्हें दो बातों से बड़ी प्रॉब्लम होती है। जब ये कहा जाता था, हमें हम जब छोटे बच्चे स्कूल में पढ़ते थे और ये कहा जाता था कि दे दी हमें आज़ादी बिना खड़क बिना ढाल, साबरमती के संत तूने कर दिया कमाल, तो महात्मा गांधी से भी प्रॉब्लम होती थी उनको और आज तक भी है। लेकिन चलिए मोदी जी का धन्यवाद कि मोदी जी ने महात्मा गांधी जी की को आदर देना शुरू कराया, वरना भारतीय जनता पार्टी के कार्यालयों में और कहीं भी महात्मा गांधी जी का की तस्वीर तक भी नहीं थी। ओके, अब आता दूसरा सवाल पंडित नेहरू का। अब मैं अभी जो दूसरे हमारे साथी प्रवक्ता थे, चाहे वो BJP के हैं या अपने अवस्थी जी हैं, वो ये कहना चाहते हैं कि Kashmir के इशू पर पंडित नेहरू गलत थे और पटेल सही थे। तो क्या ये संभव है कि पंडित नेहरू के जो फैसले थे वो सरदार पटेल उनसे सहमत नहीं थे या सरदार पटेल के फैसले थे उनसे पंडित नेहरू सहमत नहीं थे? क्या ये संभव है कि सोमनाथ मंदिर का जब जीर्णोद्धार हुआ तो सरदार पटेल ने किया, जो काम अच्छे हुए उस समय वो सरदार पटेल ने किए? मैं बड़ी जिम्मेदारी से बात कह रहा हूँ और आज के कानून मंत्री को भी ये सोचना चाहिए कि अगर वो पंडित नेहरू उन फैसलों को ब्लेंडर कह रहे हैं तो उन उस ब्लेंडर्स में सरदार पटेल भी शामिल हैं, उस ब्लेंडर में और लोग भी शा, वो शामिल हैं जिनके नाम पर इस देश को फक्र है, जिनके नाम पर इस देश को गर्व है। तो मैं एक अभी बड़ी जो अजीब सी बात हो रही है कि जो अच्छा काम हुआ वो सरदार पटेल ने किया और जो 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 गलत काम हुए वो पंडित नेहरू ने किए।
ये तो कोई नहीं कह रहा आचार्य जी, ये कोई नहीं कह रहा कि नेहरू जी ने कोई अच्छे काम नहीं किए। मैं मैं आपसे सवाल ये पूछ रही हूं कि Kashmir पर कुछ गलतियां हुई या नहीं हुई, इसको मानने में क्या हर्ज है?
नहीं, कैसे माना जाए इसको नाविका जी? पहली बात, जो प्रधानमंत्री देश का प्रधानमंत्री, पहली बात तो यह है कि देश का जो डिवीजन हुआ तो क्या वो पंडित नेहरू ने किया? उसमें महात्मा गांधी की सहमति नहीं होगी, उसमें मजबूरियां नहीं थीं, उसमें उन परिस्थितियों के हालात क्या थे उस समय, कत्लेआम हो रहा था, तमाम आगजनी हो रही थी, देश जल रहा था। तो जब घर जल रहा होता तो घर का मुखिया भी ये सोचता है कि पहले घर को बचाओ, सब घर नहीं जलना चाहिए,
मैं उत्तर दे सकता
पर एक थ्योरी एक थ्योरी तो ये भी है कि अगर Jawaharlal Nehru पीएम नहीं बनते तो शायद ये सब ना होता।
इसलिए डिवीजन को स्वीकार किया गया। नहीं, ना, नाविका जी, नाविका जी, तो अगर Jawaharlal Nehru को पीएम बनाने का फैसला उस समय के नेताओं ने किया, महात्मा गांधी की कंसेंट से हुआ, तो फिर तो महात्मा गांधी बापू भी गलती गलत सिद्ध ठहराए जाएंगे और तमाम वो नेता गलत हो जाएंगे। तो मेरा मतलब ये है, मेरा सवाल है, ये ये सवाल है मेरा।
गौरव भाटिया जवाब दीजिए आचार्य प्रमोद कृष्णम जी को। आ, आचार्य जी, ये कह रहे हैं और साथ में ये भूल जाते हैं कि जितने प्रिंसली स्टेट्स थे उनको साथ लाने वाले तो सरदार पटेल थे। अब सरदार पटेल को ये भूल गए, जवाहरलाल Jawaharlal Nehru इन्हें याद रहे, लेकिन नेहरू पर कोई टिप्पणी करता है तो इनको दर्द हो जाता है और कहते हैं कि पटेल और नेहरू तो हमेशा साथ साथ थे। अब इसका जवाब दीजिए गौरव भाटिया जी।
देखिए आचार्य जी, आज जो बातें हैं भारतीय जनता पार्टी ने उठाई हैं उससे क्यों बच रहे हैं, उसकी वजह है इतिहास गवाह है और Congress जानती है कि Jawaharlal Nehru गलत थे। और तथ्यों के आधार पे आपको बताता हूं। पहले पांच भूल क्या है जल्दी जल्दी बता दूं, पहले भाग में नहीं बता पाया था। नाविका जी, पहली बात तो देरी जो करी, मैंने बता दिया किस तरह से राजा हरि सिंह चाहते थे कि विलय हो जाए, अक्टूबर तक नहीं हुआ, जुलाई में आई थी कि विलय करना चाहते हैं। दूसरी बात, चाचा नेहरू चाहते थे कि मेरा मान सम्मान रहे, भारत की चिंता उन्हें नहीं थी। उन्होंने कहा कि जो एक्सेशन होगा, विलय होगा, ये अस्थाई होगा, प्रोविजनल होगा। ये भी गलत था, क्योंकि 560 रियासत जो विलय होती है वहां कोई प्रोविजनल विलय था ही नहीं, इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन सबका सेम था। तीसरी बात, हमारा अंदरूनी मामला था, ये तो आचार्य जी भी मानेंगे, इसका अंतर्राष्ट्रीयकरण क्यों किया, यूनाइटेड नेशन संयुक्त राष्ट्र क्यों लेके गए? आपने Pakistan को एक जगह दे दी बात रखने की, आपने यूनाइटेड नेशंस को जगह दी, ये तो जरूरी भी नहीं था और इसमें मतभेद थे जो बाकी नेता थे, चाचा नेहरू की ही कारस्तानी थी। चौथी बात, जनमत संग्रह कराएंगे। नाविका जी क्यों कराएंगे, जब इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट में ऐसा कोई ना धारा थी ना कोई प्रोविजन था, और उसके बाद जनमत संग्रह सिर्फ इसलिए कराना था क्योंकि अपनी छवि को सुधारना था। और अंत पांचवा जो दोष है उनका वो ये था कि आर्टिकल 370 आप पढ़िएगा आचार्य जी, अस्थाई अस्थाई रहेगा। आपको मालूम है जब बहस हुई, जो संविधान निर्माता थे उन्होंने कहा कि ये भेदभाव वाला रवैया क्यों, और सरदार पटेल ने बिल नहीं पारित वहां पे किया या पेश किया। गोपाल स्वामी अयंगर जो सबसे नजदीकी थे Jawaharlal Nehru के, उनको ये जिम्मा दिया गया। और मैं अब आपको एक और बात बता दूं तथ्यों के आधार पे, ये चाचा नेहरू ने कहा है, लाइन अंग्रेजी में है, पढ़ देता हूं। जब राजा हरि सिंह जी ने कहा कि हमें विलय चाहिए, तो उन्नीस सौ बावन में Jawaharlal Nehru के वक्तव्य हैं Even if the Maharaja and his government then wanted to accede to India, we would like something much more, that is popular approval. Raja Hari Singh ji चाहते थे विलय हो जाए, जनमत संग्रह चाहते थे चाचा नेहरू। ऐसा क्यों है? ये सवाल वो सवाल हैं जो पूछे जाएंगे। और एक बात और कह दूं, श्यामा प्रसाद मुखर्जी जी वो व्यक्ति हैं जिन्होंने बलिदान दिया है और ये उन्हीं का नारा है जो हर भारतीय ने लगाया है और जिसको साक्षात किया है।
जी।
तो नरेंद्र मोदी जी ने जब कहा एक देश में दो विधान, दो प्रधान और दो निशान नहीं रहेंगे, ये भी जान लीजिए।